26 जनवरी गणतंत्र दिवस के मौके पर जहां एक तरफ शौर्य की तस्वीरें थीं तो वहां दूसरी तस्वीरें थीं हिंसा की, दूसरी तस्वीरें थीं उपद्रव की। इन सब के बीच दो महीने से जारी किसान आंदोलन के बीच जो कुछ हुआ वो शर्मनाक था। सर ये बताइए कि दो महीने से जो किसान आंदोलन चल रहा था, शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा था, कल ऐसा क्या कुछ हुआ? गाइडेंस की कमी थी, नेतृत्व की कमी थी, जो इस तरीके से जो हिंसा देखने को मिली, जो उपद्रव हुआ?
नेतृत्व की कोई कमी नहीं थी, गाइडेंस की कमी थी। जो काम दिल्ली पुलिस को करना चाहिए था वो दिल्ली पुलिस नहीं कर पाई। रूट क्यों भटकाया हमारे किसान का? उधर से बैरिकेडिंग क्यों खोले, उधर बैरिकेडिंग क्यों लगाए गए?
सर एक दिन एक
फिर इतनी बड़ी घटना पर मैं एक बात जानना चाहूंगा, लाल किले में मक्खी नहीं घुस सकती, वहां किसान पहुंचा कैसे? वहां जो सेना लगी रहती थी वो, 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 वो कहाँ थी?
उनका कहना है कि किसानों को देखते हुए उन्होंने थोड़ा सा सिंपैथी दिखाई, वो थोड़ा नाजुक रहे, नॉर्मल रहे, किसानों को देखते हुए वो पीछे रहे, उन्होंने काउंटर अटैक नहीं किया, तो ये उनका तर्क है।
किसानों के पंद्रह सौ वाहन तोड़े गए, किसानों के ऊपर आंसू गैस छोड़े गए, किसानों के ऊपर लाठी चलाई गई। क्या कौन सा थी?
सर, सर वो कह रहे हैं कि तीन सौ बैरिकेड्स तोड़े गए, सत्रह बसें तोड़ी गई और इसके अलावा तीन कंटेनर भी तोड़े गए।
कौन सी? मैं ये कह रहा हूं कि पंद्रह सौ वाहन तोड़े गए हमारे अक्षरधाम पर, अक्षरधाम पर ही पंद्रह सौ वाहन, लाठी चार्ज हुई, आंसू गैस चलाई गई। सिंपैथी कहाँ थी उनकी?
अच्छा, एक आम जनता जो एक चीज़ पूछना चाहती है, जानना चाहती है, वो ये है कि एक दिन पहले दिल्ली पुलिस के साथ आपकी बैठक होती है, बात होती है, पूरी तय रूट, रूट तय किए जाते हैं। जैसे हमें बताया जाता है कि गाजीपुर बॉर्डर से जो रूट तय किया गया है वो छियालीस किलोमीटर का है, ऐसी टीकरी बॉर्डर से था, ऐसी सिंघू बॉर्डर से तिरसठ और बासठ किलोमीटर के रूट थे। तो ऐसे में तय रूट से हटकर दूसरे रूट में जाने की क्या आवश्यकता पड़ी थी?
यही तो गाइडेंस की बात बता रहा हूं मैं, ये दिल्ली पुलिस का काम था। रूट भटकाया क्यों हमारा? हमको वो रूट क्यों नहीं मिला? चारों तरफ बिखेर दिया किसान, सब रूट खुल रहे हैं तुम्हारे। सरकार इस पर जांच कराए, ये जांच का विषय है। अभी इस पर ज्यादा कुछ नहीं कह सकते हम। जिस लोग, जिस आदमी ने भी उपद्रव किया है, कोई भी है वो, वो आदमी हमारा नहीं है।
ये बताइए सर, जो कुछ कल हुआ इससे आंदोलन पर कुछ फर्क देखने को मिलेगा? सर
नहीं, आंदोलन भैया इससे और ज़्यादा मजबूत होगा। सरकार की मंशा को सरकार आंदोलन तोड़ना चाहती थी। बहुत बार सरकार ने प्रयास किए, नए नए तरह तरह के प्रयास सरकार करके देख चुकी है। इस आंदोलन में सरकार ने कई प्रयोग किए हैं।
ठीक है, तो फिर क्या हुआ कल? अ, सरकार के जो प्रयास थे उनमें मजबूती आ गई या किसान नेताओं में कल कुछ कमजोरी देखने को मिली जो ये सब घटना हुई?
सरकार की तो पोल खुली। अब ये बात गांव-गांव तक पहुंच गई, घर-घर तक पहुंच गई कि सरकार की पोल खुल गई।
सरकार क्या चाहती है? अभी तक क्या था कि सरकार के कुछ सरकारी एजेंट हैं, जैसे आरएसएस वाले हैं, विश्व हिंदू परिषद वाले हैं, कहीं ना कहीं से भाजपा से जुड़े हुए हैं, जो सरकारी तंत्र से जुड़े हुए हैं, जो सरकार के लिए कार्यकर्ता काम करता है, उसके दिमाग में सरकार कहीं ना कहीं ठीक थी। अब बीजेपी का कार्यकर्ता भी सरकार को कोसना शुरू उसने कर दिया है।
अब इसमें किसान नेता के तौर पर यहाँ पर क्या चीज़ें आप बदलाव देखने को मिलेंगे? अब आगे के जब आ, आगे जो आप मार्च करने वाले हैं उसमें किस तरह के बदलाव लाएंगे? क्योंकि अगर इस तरह की चीज़ें दोबारा घटती हैं तो इसमें फिर आपको आरोप, आप पर आरोप लगाए जाएंगे।
नहीं, उसमें हर चीज़ से कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है, नया सीखने को मिला है। कल की जो घटना हुई है इससे भी कुछ सीखने को मिला है। समझे? हम भी अपने आप में चौकसी करेंगे और तेजी करेंगे, और सरकार भी अपने इंटेलिजेंस ब्यूरो लगावे। भाई सरकार लगावे अपने इंटेलिजेंस ब्यूरो, इस तरह के लोगों को हमें ना घुसने दे, इस तरह के लोगों को रोके वो।
नहीं, देखिए, सरकार तो ल-, सरकार ने, सरकार ने पहले ये कहा था कि इस तरीके की अगर ट्रैक्टर परेड होती है तो यहाँ अवस्था बिगड़ने का डर है, लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ने का डर है। लेकिन किसानों ने लगातार मांग की, उसके बाद एक बैठक हुई, बैठक में रूट तय किए गए, उसके बाद ही ट्रैक्टर रैली निकालने की इजाज़त दी गई। लेकिन जब चीज़ें गड़बड़ा गई, जब चीज़ें खराब हो गई, उसके बाद अब किसान नेताओं का ये कहना कि इसमें सरकार की ही गलती है।
किसकी है गलती? हमारी गलती है क्या इसमें? जब हमें नहीं पता, हमें को जाना, हम दिल्ली में जाना है क्या? हम हमें नहीं पता स्टेशन कहाँ है।
नहीं तो हिंसा, हिंसा सही है, हिंसा इसका इलाज है।
नहीं, हिंसा कहाँ करी हमने? हमने हिंसा नहीं करी। हिंसा भाई सारा काम में इसका है वो इनकी राज। अच्छा तुम बताओ, झंडा कितना लगाया वहाँ, किसका लगाया, क्यों लगाया, क्या था वहाँ, कौन था वो? वो मार दौरे भट्टे था झंडा लगाने वाला यहाँ।
अभी तक तो हमें सरकार पे भरोसा था कि सरकार सब कुछ व्यवस्थाएं करके रखेगी, क्योंकि सरकार ने रूट तय किया है, सरकार ने इजाज़त दी है। सरकार वहाँ विफल रही, सरकार गुमराह करने का काम कर रही थी। सरकार को एक बहाना चाहिए कि कैसे आंदोलन को तोड़ा जाए, ये सरकार की नीयत थी। आज हम उस नीयत को भांप चुके हैं, अब हम सजगता बरतेंगे। हमें तो सरकार पे भरोसा था, हमें उम्मीद थी कि सरकार ने जो रूट हमें दिया है वो रूट खोल के रखेगी, सरकार हमारा दिशा निर्देश करेगी। यदि हम कहीं किसी गलत रास्ते जाते हैं तो सरकार हमें बताएगी कि ये आपका रास्ता ये नहीं है, यही है, ऐसे बताएगी। अब हम सजग रहेंगे, ऐसे नहीं है एक विश्वास में धोखा खाया है हमने। हमने तो अपनी सरकार से उस पर भरोसा करके एक चोट खा ली है। इस आंदोलन से, कल की घटना से पूरा देश आहत है, हमारी भी भावनाएं आहत हैं। जिसको, जिसको लेके पूरे देश में अफरा तफरी का माहौल है, जिसे आप कथित तौर पे किसान कह रहे हैं, हम चाहते हैं उस किसान की जांच हो, उसे फांसी हो।
आप भी उन्हें किसान नहीं मानते, वो तो फर्जी किसान बता रहे हैं, उपद्रवी बता रहे हैं।
हम कहते हैं वो किसान हैं, यदि वो कथित किसान ऐसा उपद्रव करता है तो उसके खिलाफ कठोर से कठोर कार्रवाई सरकार करे।
कार्रवाई करके दिखाए सरकार, करे ना।
तो यहाँ यहाँ मौजूद यहाँ मौजूद
हम भी तो चाहते हैं, पूरा देश चाहता है उसके खिलाफ कार्रवाई करें, लेकिन सरकार कार्रवाई क्यों नहीं कर रही?
ठीक है सर।
मैं आपको बता देना चाहता हूं कि वो सरकार के ही नुमाइंदे हैं।
सर पंजाबी एक एक्टर है जो सिंगर भी बताया जा रहा है, उसको नोटिस भेजा गया है, तो बताया जा रहा है कि कल उसके भड़काने पर यह सब कुछ हुआ है, तो कार्रवाई तो चल रही है सर।
नहीं, कार्रवाई क्या चल रही है? नोटिस भेज रहे हैं, नोटिस भेज रहे हैं, उनको गिरफ्तार कर लेना चाहिए था। वो वो कथित किसान, जिसे किसान कहा जा रहा है, जो वहाँ झंडा फहरा रहा है, चाहे वो निशान का फहरा रहा है, किसी का फहरा रहा है, उसको पहली बात तो वो वहाँ तक पहुँचा कैसे? चलो पहुँच भी गया तो झंडा कैसे फहराया? वह तब सेना कहाँ थी, तब पुलिस कहाँ थी, क्यों नरम रवैया था? अच्छा, उसके बाद झंडा फहरा के वो आता है, लाइव वीडियो चलाता है, फिर वो वहाँ से जब उसे किसान पकड़ने का प्रयास करता है तो बाइक लेके निकलता है। सारी वीडियो क्लिप हमारे पास भी हैं। ऐसा ना समझे सरकार कि हम बेवकूफ़ हैं, अनपढ़ हैं। सारी वीडियो क्लिप हमारे पास भी है, आपके पास भी है मेरे भाई।
ये तो आपने बड़ी अलग बड़ी अलग जानकारी दी आपने। सर ये बताइएगा कि कल जो कुछ हुआ उसके बाद भारतीय किसान यूनियन बहुत बड़ा संगठन है सर, किस कुछ लोगों को चिन्हित किया है आप लोगों ने?
नहीं, चिन्हित तो हो गए, अपने आप ही चिन्हित हो गए वो भाई, वो तो अपने आप ही चिन्हित हो गए। हमें ये बताया कि वो रस्सी कहाँ से आई जिस रस्सी पे वो चढ़ा था, वहाँ वो बाइक कहाँ से आई जिस बाइक पे वो भगा था?
वो वीडियो क्लिप है आपके पास जिसपे वो भगा है?
हमारे पास, हमारे पास है वो वीडियो क्लिप। तो ये बहुत बड़े जांच का विषय है। कैसे कहोगे कि वो किसान था?
तो यहाँ गाजीपुर बॉर्डर पर मौजूद तमाम किसान कल की घटना की घोर निंदा करते हैं। किसान बता रहे हैं कि वो लोग जो वहां पर मौजूद थे वो कहीं ना कहीं सरकार की साजिश है। सरकार से जो भरोसा है वो किसानों का पूरी तरह से डगमगा गया है। एक फरवरी को होने वाली संसद मार्च को लेकर किसान पूरी तरीके से तैयार हैं। वो बता रहे हैं कि आंदोलन उसी ताकत के साथ जारी रहेगा, शांतिपूर्ण ढंग से आंदोलन होगा और आगे ऐसी कोई परिस्थिति ना हो इस पर विचार किया जाएगा। कैमरामैन सरताज के साथ गाजीपुर बॉर्डर से मैं काविन चौहान, NewZ World India के लिए।